तो दोस्तों आप लोग कैसे आए हो? बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम आपको श्योर माइक दिखाने वाले हैं और इसका review देने वाला हूँ। ये जो माइक देख रहे हैं ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही बेस्ट माइक है। इसे dynamic mic कहते हैं। जो बड़े-बड़े सिंगर्स होते हैं, बड़े-बड़े स्टूडियोज़ होते हैं, इसे यूज़ करते हैं। मैं भी अपने स्टूडियोज़ में यही यूज़ करता हूँ। और आप देखे होंगे कि बहुत सारे स्टेज शो होते हैं या बड़े इवेंट्स होते हैं जहाँ पर स्पीच दी जाती है, इस माइक को यूज़ करते हैं। इसकी जो लाइफ है बहुत अच्छी है और इसकी जो प्राइस है वो करीबन आपको टेन थाउजेंड के आसपास मिल जाएगी। कभी ये साढ़े आठ, कभी नौ, साढ़े दस हज़ार के आसपास मिल जाएगी। लेकिन ये जो माइक है बहुत ही बेस्ट है और इसकी जो क्वालिटी है ये बहुत ही बेस्ट क्वालिटी आएगी। अगर आप कभी भी इस माइक को आ, अपने लिए यूज़ करना चाहते हैं या आप एक यूट्यूबर हैं या आप एक डबिंग आर्टिस्ट हैं या आप कोई अच्छी आवाज़ रिकॉर्ड करना चाहते हैं, कोई माइक ले रहे हैं, तो ये माइक आप ज़रूर करें। ये मैं review देखिए आप, इसे मैं कई काफ़ी सालों से यूज़ कर रहा हूँ, ऐसा मेरे पास और भी है और ये बहुत ही अच्छा है। और इसे मैंने करीबन तीन माइक एक साथ लिया हुआ था और ये अभी भी मेरे पास ये चल रहा है। और इसका जो मॉडल नंबर है वो sm58 है और इसकी जो क्वालिटी है, इसकी जो फ्रिक्वेंसी है सबसे बेस्ट है, सबसे हटकर है, ठीक है। तो ये मैं रिकमेंडेड करूंगा, आप इसका ज़रूर लें। श्योर का जो वायरलेस माइक है उसकी भी आवाज़ बहुत बेस्ट है, उसका बेस बहुत अच्छा आता है, इको बहुत अच्छा आता है, इसमें इको भी बहुत अच्छा आता है, बेस अच्छा आता है। और क्या कहते हैं, इसके अंदर आपको ज़्यादा सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है, बस आप खरीदे और वायर लगाएं और शुरू हो गए। एम्पलीफायर में भी यूज़ कर सकते हैं, मिक्सर में भी शुरू कर सकते हैं। तो ये जो sm58 का जो माइक है ये सबसे बेस्ट माइक है। ये ऐसे कर सकते, कह सकते हैं ये यूनिवर्सल माइक है, ठीक है। इसके साथ मिलता है इसका एक स्टिकर मिलता है जिसके ऊपर श्योर लिखा रहता है और एक ये देखिए ये बैग मिलता है। बैग की क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है दोस्तों। काफ़ी सालों से मैं इस बैग को यूज़ कर रहा हूँ। ये एकदम लेदर बैग है, उसके ऊपर श्योर की ब्रांडिंग लगी हुई है, इसका जो कंपनी का नाम है ये है, ठीक है। और इसमें एक स्टिकर मिलता है, जब इसमें हम वायर कनेक्ट करते हैं तब उसको ग्रिप करने के लिए एक स्टिकर्स आती हैं। तो इसकी जो प्राइस है वो आपको ऑनलाइन भी दिख जाएगी और इसे लेने के लिए आप बिल्कुल हिचकिचाइएगा मत, आराम से आप इसे आंख बंद करके ले सकते हैं, क्योंकि इसकी क्वालिटी और इसका जो कहते हैं ना, जो जो इसका वजन है ये बहुत ही ज़्यादा है। करीबन करीबन ये फोर हंड्रेड यानी थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड के आसपास इसका वजन है, ठीक है। ये आ, याद रखिएगा इसे पानी में भीगना नहीं चाहिए। और दूसरा ये भी है कि ये ज़्यादा गिरे ना, जितना ज़्यादा ये गिरेगा ना तो इतना ही ख़राब होने के इसके चांसेस भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। आप इसे बहुत आराम से यूज़ करिएगा। क्वालिटी एक नंबर है, dynamic इसे माइक कहते हैं, dynamic vocal mic कहते हैं, ठीक है। अपने मैं studio में यही यूज़ करता हूँ और इसी का ही मैं बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ। तो दोस्तों बस ये review देना चाहता था कि मैं यूज़ करने के बाद कि इस कंपनी का क्या review है वो मैं आपको दे रहा हूँ। तो इसका review बहुत बेस्ट है, ठीक है। मिलते हैं कुछ और नए प्रोडक्ट को लेकर। शुक्रिया।